हेलो फ्रेंट्स आज हम बहुत यासन डिजाइन बनाएंगे बास्केट विश्टीज पैटर्न है यह यह चार के मल्टिकुल में बनता है चार फंदा सीधा और चार फंदा उल्टा और दोनों करब एक लिए एज़्टीज लिया है एड रोच यह कंप्लीट होगा यह पैटर् तो यह देखते हैं से केस से बनाय जाता है तो यह है राइट साइट और हमारा रोव वन रोव वन हम सीधा पुनते हुए कंप्लीट करेंगे राइट साइट रोव वन सारे फंद हमें सीधा पुनना है अर्सकेंड रोव उल्टा साइट से हमारा यह देजाइन शुरू होगा यह था हमारा रोव वन जिसे हमने सीधा पुनते हुए कंप्लीट किया अभी रोटो में क्या करना है देखिए यह जो टिजैन यहां सीधा बुना हुआ है तो इसके उपर इस तरह का बुनाई अना चाहिए उल्टा तो यह हम क्या करेंगे चार पंदा उल्टा बुनाएंगे कि जैन में हम चार पंदा सिधा और चार पंदा उल्टा ही बुनाएंगे तो यह जहां सिधा एक पेटन जहां सिधा है इसके उपर उल्टा बुनाई आएगा और जहां उल्टा है तो चार पंदा सिधा बुनाएंगे फिर चार पंदा उल्टा चार पंदा सिधा और चार पंदा उल्टा बुनाएंगे इस रोको कम्प्टिट करेंगे चार पंदा बुनाएंगे इसके उल्टा उल्टा पंदा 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 उल्टा इसके उल्टा आएंगे हमारा second row complete हो गया अब हमारा third row है third row देखिए जहां पर इस लाइन में उल्टा बुना है हम फिर से उल्टा बुनेंगे चार फंदा उल्टा और चार फंदा सीधा फिर चार फंदा सीधा बस seven lines तक हमें इसी को repeat करते जाना है और हमारा basket web stitch बनके तियार हो जाएगा पहुत ही आसान डिजाइने फ्रेंड्स बस सीधा और उल्टा बुनते जाए और आपका ये प्यारा से डिजाइन तियार हो जाएगा चार सीधा चार उल्टा देखिया हमारा डिजाइन इस तरह से आएगा अब इसके आगे हमें और पांच लाइन इससे रिपीट करना है चार फंदा सीधा और चार फंदा उल्टा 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 के उपर उल्टा बुनेंगे और सीधा के उपर सीधा बुनेंगे रों सेकती जहां सीधा बुने है यहां उल्टा बुन रहा है जहां उल्टा फंदा बुने है वहां उल्टा बुनेंगे तो बस एक चीज ध्यान रखना है एट रोच रिपीट पेटन में सिर्फ एक लाइन हमें पोरा सिधा बुनना है इसके बाद चार खंदा सिधा चार खंदा उल्टा इसी तरह मनाते जाएंगे बहुत यासन डिजाइन है तेंक यू